Bigg Boss में आज का Weekend Ka Vaar पूरे तरीके से सलमान और elvish yadav के नाम रहा। चलिए शुरू से बताते हैं कि आज के वीकेंड के बारे में क्या हुआ। दोस्तों आपको बताएं, salman khan ने वीकेंड के शुरू में ही पहले बोला था कि इस घर में कई ऐसे सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर्स हैं जिनके मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स हैं, जिनके बहुत बड़े फॉलोअर बेस हैं, जिनकी बड़ी-बड़ी आर्मीज हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इनसे मैं नहीं घबराता, ना ही जियो सिनेमा घबराता है, ना ही कोई और। salman khan ने दोस्तों बाद में ये भी बोला कि आप चाहे तो शो को ट्रोल कर ले, किसी की कमेंट सेक्शन भर दे, लेकिन उनको जो बोलना है वो बोल के रहेंगे। फिर वो घर के अंदर जाकर सभी से पूछते हैं कि घर में कौन-कौन गलत हुआ, कौन-कौन सही हुआ। और इसके बाद में दोस्तों सबको थोड़ा बहुत फटकार लगाने के बाद, बेबिका को डांटने के बाद वो फुकरा इंसान से पूछते हैं, बताओ फिर एल्विश ने क्या गलत किया। तो फुकरा इंसान कहते हैं कि उसने अब्यूजिव लैंग्वेज का यूज़ किया, और मनीषा भी यही कहती है हाँ उसने यूज़ किया। तो सलमान ने कहा कि जो तुम्हारे रोकने का तरीका था क्या वो अप्रिशिएटेड था, क्या वो सच्ची में किसी को रोक रहा था या इनकरेज कर रहा था ऐसी हरकतें करने के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों पहले सलमान ने पहले अभिषेक को थोड़ा सा फटकारा और फिर मनीषा रानी को बोला कि तुम तिल्ली लगाने का काम करती हो, तुम घर की सबसे बड़ी तिल्ली खोर बन चुकी हो। इसके बाद में आए वो elvish yadav पर कि आइए घर वालों, अब मैं आपको बता ही देता हूं कि आखिर elvish yadav ने क्या-क्या बातें की है। दरअसल जो एक घर में टास्क हुआ था टिकट टू फिनाले, और उसमें टास्क के अंदर बेबिका ने काफी कुछ बोल दिया था फुकरा इंसान को कि तेरा दांत तोड़ दूंगी, तेरा मुंह फोड़ दूंगी, बाहर मिलना मुझसे। तो यहाँ पे जब ये सब चीजें एल्विश ने सुनी तो उन्होंने गालियां बक दी थी दो चार। और इसके बाद में विमल वाले रूम में जाकर एल्विश ने कहा था कि इस जैसी को मैं पूछता भी नहीं हूँ, देखता भी नहीं हूँ, इसके बम्बू गाड़ दूंगा, ये कर दूंगा, खूंटे से बांध दूंगा। बहुत कुछ इसने बोला कि इसके कमेंट में मेरे, जो मेरे और तेरे फैंस हैं वो जाके लिखते हैं एक लाइक बराबर दस हज़ार बैम्बू, और वो सारे बैम्बू अंदर चले जाएंगे। ऐसी बातें elvish yadav की पूरी वीडियो यहाँ पर दिखा दी। और इसके बाद में दिखाया कि उस कन्वर्सेशन का हिस्सा जिया शंकर भी थी, और जिया शंकर ने जाकर ये सारी बातें पूजा को बता दी। और फिर उसके बाद में दोस्तों ये बातें जब elvish yadav को पता लगी तो elvish yadav ने फिर से कहा कि ये लोग तो मुझे डिफेम कर रहे हैं, इन सालों को मैं देखता नहीं हूँ, ये मुझसे अनसेफ फील करेंगे, ऐसी लड़कियां मैं बाहर घूरता भी नहीं हूँ, भाई ये कैसी बातें कर रहे हैं। तो वहाँ पे फुकरा इंसान को हल्का फुल्का समझाते हुए भाई ऐसा मत बोल। और जब ये सारी वीडियो खुद elvish yadav देखते हैं तो उन्हें भी गिल्ट फील होता है कि हाँ मैंने अच्छी लैंग्वेज का यूज़ नहीं किया। तो salman khan उन्हें कहते हैं कि तुम्हारे बहुत बड़े फॉलोअर बेस है, मैं मानता हूँ, तुम्हारी बहुत बड़ी कम्युनिटी है, तुम्हारे बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं, तुम सारे टिकटॉक वर्सेस यूट्यूब कर चुके हो, टिकटॉकर्स को गिरा चुके हो, मानते हैं तुम्हारी बहुत बड़ी कम्युनिटी है, लेकिन तुम अपने फैंस को सिखा क्या रहे हो, एक बार अपने अंदर झांक के देखो। salman khan ने इस तरीके से फिर elvish yadav को झाड़ना शुरू किया कि ऐसी लैंग्वेज तुम अपने फैंस के मुंह से सीखना शुरू करोगे। और फिर उन्होंने elvish yadav के फैंस से फैंस के बारे में बहुत बड़ी बात बोली और कहा कि एक बात बताओ, तुम्हारे फैंस तुम्हें फॉलो करते हैं, कभी उनसे बोलना कि पाँच सौ पाँच सौ रुपए दे और फिर तुम्हें फॉलो करें, देखता हूं मैं कितने लोग तुम्हें फॉलो करते हैं। तुम्हें लोग फॉलो इसीलिए करते हैं क्योंकि वो फॉलो का बटन फ्री में प्रेस हो जाता है। तो elvish yadav ने यहाँ पूरे तरीके से सलमान के फैंस को भी ट्रोल करने की कोशिश की, जो कि सलमान के कमेंट में जाकर भी फिलहाल गालियां दे रहे हैं, मैंने भी देखी है, तो salman khan ने उन्हें भी टारगेट किया। इसके बाद में दोस्तों आपको बता दें कि salman khan ने वीडियो कॉल पे elvish yadav की बात उनकी मां से करवाई और कहा कि अब रो मत एल्विश, और तुम्हारी मम्मी को मैंने कुछ भी नहीं बताया, ना ही कुछ दिखाया है। इसके बाद में elvish yadav ने अपनी मां से बात की। उस समय elvish yadav बुरी तरीके से ब्रेकडाउन हो गए, वो फूट फूट कर रोने लग गए और अपनी माँ से उन्होंने थोड़ी बहुत बात भी की। इसके बाद में जब उनकी माँ चली गई तो salman khan ने बड़े ही प्यार से एल्विश को कंसोल किया और कहा कि लास्ट वीक तुमने बताया था कि तुम्हारे बड़े भैया ने तुम्हें नाम दिया है एल्विश, तो बेटा एल्विश इस नाम को बहुत ऊपर लेके जाओ। सलमान ने एल्विश को बेटा पुकारा। ये सीन मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि आखिर salman khan ने पूरी बातें कहने के बाद में उनको प्यार से कंसोल भी किया और एज अ बेटा कहे कि बहुत अच्छा फील हुआ मुझे भी। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताना। और सलमान ने कहा कि ये नाम तुम्हारा बहुत अच्छा है, अपने फॉलोअर्स को अच्छी चीज़ें बताओ, अच्छा कंटेंट बनाओ, तुम्हें बहुत ऊपर जाना है, तुम्हें बहुत पोटेंशियल है, अच्छी कॉमेडी करते हो, बहुत आगे तक जाओगे। बस थोड़ा सा ही खूंटे पे बांध दूंगा, बम्बू गाड़ दूंगा, ऐसा मत करो यार। तुम भी जानते हो तुम ये बातें मीन नहीं करते हो, फिर भी तुम बोलते हो और ये टेलीविजन पे ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती है। फिर salman khan ने पूछा क्या तुम अपने फॉलोअर्स को ये सब सिखाना चाहते हो, तो elvish yadav ने कहा नहीं सर। फिर सलमान ने कहा दैट्स इट, मुझे बस तुम्हारे मुंह से यही सुनना था और मैं यही कहूँगा बेटा ये जो आर्मी है तुम्हारी एल्विश आर्मी बन के घूमती है, सबको ट्रॉल कर देती है, सबकी कॉमेंट सेक्शन हैंग कर देती है, तो बेटा आर्मी होती है तो वो सिर्फ वही आर्मी होती है जो बॉर्डर पे होती है। अभी हरियाणा में बाढ़ है, वहाँ पे काम कर रही है, कई जगहों पे काम कर रही है। ये आर्मी नहीं है, ये फॉलोअर्स हैं, इनको अच्छी चीज़ें बताओ, ये अच्छा काम करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से salman khan ने आखिर में फिर elvish yadav को कंसोल भी किया। ये था आज का पूरा Weekend Ka Vaar का मुद्दा। salman khan ने तो पहले फटकार लगाई, फिर समझाया और फिर उसको बंद करके टॉपिक को चले गए, लेकिन घर वालों ने इसका मुद्दा बना लिया और बहुत पीठ पीछे बातें करने लग गए। हालांकि elvish yadav ने फिर माफ़ी मांगी सभी से, फुकरा इंसान ने भी माफ़ी मांगी elvish yadav से भी और घर वालों से भी। तो इस Weekend Ka Vaar के बाद आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियंस रखें और सब्सक्राइब करें चैनल Dekho Dekho।